तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन नेवी के द्वारा जो प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत छह डीजल इलेक्ट्रिक कन्वेंशनल सबमरीनों को खरीदा जाएगा, उसके टेंडर को जीतने के लिए कई सारे देश प्रयास चला रहा है। ऐसे देशों में जहां पे फ्रांस से शुरू करके साउथ कोरिया और स्पेन से शुरू करके रशिया तक शामिल है, तो वहीं पे रशिया के द्वारा हाल ही के दो हफ्तों के अंदर अपने प्रयास को या फिर कहे तो अपने तरफ से दिया गया बयान को पहले के मुकाबले में कई गुना बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे इस टेंडर में रशिया को सबसे कमजोर तरीन दावेदार के रूप में देखा जा रहा था, तो वहीं पे हाल ही के दो हफ्तों में घटे हुए घटनाओं के बाद अब रशिया के सबमरीनों को एक मजबूत तरीन सबमरीन के रूप में भी देखा जा रहा है। इससे पहले भी मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि कैसे रशिया के तरफ से अपने डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के लिए एक बेहतरीन एआईपी सिस्टमों के टेस्ट किया गया और अब खबरों में बताया जा रहा है कि रशिया के जो मैन्युफैक्चरर सबमरीनों को निर्माण करता है, उनके तरफ से दावा किया गया कि भारत को Offer किए जाने वाले सबमरीनों में रशिया के तरफ से बनाया हुआ सबसे अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। एक तरीके से कहे तो रशिया के ऐसे मैन्युफैक्चररों के तरफ से बताया गया है कि अगर भारत द्वारा रशिया के सबमरीनों को खरीदा जाता है तो भारत को दुनिया के सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी मिलेगा। दोस्तों, इस तरीके के बयान को आप भारत को लुभाने का बयान के स्वरूप भी देख सकते हैं या फिर एक बेहतरीन ऑफर के रूप में भी देख सकते हैं। दोस्तों, रशिया के RAS academy के Chief Scientist Vladimir Peshekhonov के तरफ से गुरुवार के दिन एक बयान देते हुए बताया गया है कि अगर टेंडर को जीता जाता है तो इस कंडीशन में रशिया के तरफ से India के नेवी के लिए प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत जिन सबमरीनों के Offer किया जा रहा है, मतलब रशिया के जो नॉन न्यूक्लियर सबमरीन है, इसमें भारत को state of the art tool मिलेगा जो कि रशिया के स्टेट Research सेंटर द्वारा डेवलप किया गया है। उन्होंने अपने बयान में यह भी बताया कि रशिया के जो नॉन न्यूक्लियर सबमरीन भारत को Offer किया गया है, उसमें उनके एकेडमी के तरफ से निर्माण किया हुआ navigation और periscope सिस्टमों को इस्तेमाल किया जाएगा जो कि फुल्ली competitive है। उन्होंने अपने बयान में यह भी बताया कि ये जो सिस्टम्स भारत को Offer किया जा रहा है, ये अपने technical characteristics के मुताबिक अब तक के सबसे अपग्रेडेड और एडवांस सिस्टम है। एग्जाम्पल के रूप में इसमें इस्तेमाल होने वाले periscope सिस्टमों को लेकर ही बताया गया है कि ये up to date thermal imaging, laser rangefinder और इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग कंपोनेंटों के बेस पे है। इवन इसके operational characteristics को भी एक नया रूप दिया गया है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जून महीने में ही India के Defence Acquisition Council के तरफ से एक इंटरनेशनल बीड को जारी किया गया था ताकि फॉरेन पार्टनर्स का चयन किया जा सके। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक जो छह सबमरीन इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाया जाएगा, उसे ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भारत में स्थित कंपनियों के साथ मिलकर बनाना है। इसके लिए भारत के दो कंपनियों को चुना गया है, जिनमें एक state own Mazagon dockyard limited है, जबकि दूसरा एल एन टी कंपनी है। दोस्तों, जिन इंटरनेशनल एजेंसीज को भारत में सबमरीन बनाने के लिए न्योता दिया गया है, उनमें जर्मनी के थिसेनक्रुप मरीन सिस्टम, रशिया के रूबिन डिजाइन ब्यूरो, स्पेन के नेवेंशिया ग्रुप, फ्रांस के नेवल ग्रुप और साउथ कोरिया के Daewoo ship building and marine engineering जैसे कंपनी शामिल है। और दोस्तों, हाल ही में ही ये भी बताया गया था कि भारत इसमें ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों के तरफ से ही निर्माण किया हुआ या फिर कहे तो ऑलरेडी प्रयोग में आने वाले एआईपी सिस्टमों को इस्तेमाल करना चाहता है। और इस खबर के बाद जहां पे कहा जा रहा था कि इस प्रोजेक्ट से लगभग तीन कंपनी मतलब नेवेंशिया, नेवल ग्रुप और रूबिन डिजाइन ब्यूरो बाहर निकल गया है, क्योंकि इनके पास कोई ऑपरेशनल एआईपी सिस्टम नहीं है। और इस टेंडर में थिसेनक्रुप मरीन सिस्टम और डियावू शिपयार्ड लिमिटेड को ही सबसे प्रमुख दावेदार के रूप में देखा जा रहा था। पर हाल ही में यह भी खबर आया कि थिसेनक्रुप मरीन सिस्टम कुछ कारणों की वजह से इस प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर रखना चाहता है। मतलब आखिरकार सवाल टिका हुआ था कि कैसे एक कंपनी मतलब डियावू शिपयार्ड इस टेंडर का स्वरूप बन सकता है। पर हाल ही में यह भी खबर आया कि रशिया की तरफ से भी एआईपी सिस्टमों को डेवलप कर लिया गया है और अब माना जा रहा है कि डियावू शिपयार्ड के सामने रशिया एक कड़े टक्कर के साथ आगे आएगा और जिस तरीके से अब रशिया की तरफ से एक के बाद एक बयान दिया जा रहा है, इससे तो माना जा रहा है कि रशिया अब इस टेंडर को जीतने के लिए भरपूर प्रयास भी चला रहा है और रशिया इस प्रयास के स्वरूप भारत के सामने कई तरीके के नए ऑफर्स को भी रख सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।